महिला जागृति अभियान, ऑडियो फोर। दो बड़े कदम, शिक्षा और स्वावलंबन। नारी उत्थान के लिए सर्वप्रथम आवश्यकता शिक्षा संवर्धन की है। मध्यवर्गीय परिवारों की लड़कियाँ तो स्कूल जाने लगती, पर घर गृहस्थी वाली प्रौढ़ महिलाओं के लिए वैसा सुयोग ही नहीं बन पड़ता। इस आवश्यकता की पूर्ति के लिए वेतनभोगी अध्यापिकाएँ जुटाने की अपेक्षा सही समाधान यही हो सकता है कि शिक्षित महिलाएँ अपने घर परिवार के कार्यों में से किसी प्रकार समय बचाकर अपने समीपवर्ती क्षेत्र में प्रौढ़ पाठशालाओं को चलाने के लिए भरसक प्रयत्न करें। दूसरी शिक्षित महिलाओं को प्रोत्साहित करके उन्हें इस कार्य में लगाएँ। वयोवृद्ध अन्य शिक्षितों को भी खाली समय उनके साथ लगने के लिए प्रेरित करें। प्रगति के लिए शिक्षा की अनिवार्य आवश्यकता समझी जानी चाहिए। प्रयत्न यह होना चाहिए कि किसी भी आयु की, किसी भी स्थिति में रहने वाली महिलाओं में से प्रत्येक को साक्षर बनने का अवसर मिले। अक्षर ज्ञान होते ही उन्हें ऐसी सरल पुस्तकें मिलनी चाहिए जो व्यक्तित्व निखारने का, परिवार को सुदृढ़ बनाने का तथा अपने समुदाय को हर दृष्टि से समुन्नत बनाने का मार्गदर्शन दे सके। इसे दुर्भाग्य ही कहना चाहिए कि अपने देश के लेखकों व प्रकाशकों का ध्यान इस ओर नहीं गया। इस कमी की पूर्ति के लिए जनस्तर की स्वेच्छा सेवी संस्थाओं को आगे आना चाहिए और अपने देश की महिलाओं को जिस स्तर से रहना पड़ रहा है, उससे ऊँचा उठाने वाले साहित्य की कमी को पूरा करना चाहिए। इस निमित्त वहाँ महिला पुस्तकालय भी चलें, जहाँ उनकी शिक्षा का किसी प्रकार कोई छोटा बड़ा प्रयत्न बन पड़ना संभव हो सकता हो। शिक्षा के साथ ही दूसरा चरण स्वावलंबन की दिशा में उठना चाहिए। स्थानीय परिस्थितियों के अनुरूप कोई न कोई कुटीर उद्योग हर क्षेत्र में चल सकते हैं। उन्हें ढूंढा और सहकारिता के आधार पर चलाया जा सके तो कच्चा माल मिलने और तैयार माल बेचने का कार्य स्थानीय सहकारी समितियों द्वारा संपन्न हो सकता है। आवश्यक नहीं कि गरीबों द्वारा ही प्रयास अपनाया जाए। स्वावलंबन एक ऐसी प्रवृत्ति है जिसे हर व्यक्ति द्वारा अपनाया जाना चाहिए। नारी का अवमूल्यन इसी कारण हुआ है कि गृह कार्यों में दिन रात लगी रहने पर भी प्रत्यक्षतः वे कुछ कमाई करती दिखाई नहीं पड़ती। इस स्थिति के समाधान के लिए जापान की तरह अपने देश में भी प्रयत्न होने चाहिए, जहाँ कुटीर उद्योगियों के लिए हर क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की सुविधा उपलब्ध है। स्त्रियाँ कुछ कमाने लगें या कोई अन्य प्रशंसा योग्य कार्य करने पर उतरें तो घर के पुरुषों को उसमें हेठी लगती और वे उसका विरोध तक करते हैं। इस विचार विकृति से निपटने के लिए आवश्यक है कि गरीब अमीर सभी घरों में कुटीर उद्योग जैसे स्वावलंबन के उपायों का प्रचलन किया जाए।
न्यूनतम साक वाटिका तो हर घर में लगाई ही जा सकती है। स्त्रियों को भी आर्थिक स्वावलंबन की आवश्यकता है। उनकी भी निजी आजीविका होनी चाहिए, ताकि उन्हें परावलंबन का दबाव हर घड़ी सहना ना पड़े और वे भी स्वेच्छा अनुसार कुछ न कुछ प्रगति प्रक्रिया के लिए सुविधा साधन जुटा सके। नारी अवमूल्यन को रोका जाए। बच्चों को, बच्चों के पेट में रखने के लिए तो नारी समाज ही विवश है, पर अब यह मांग संसार भर में उठ रही है कि उनके पालन पोषण में पिता की भी उपयुक्त भागीदारी होनी चाहिए और उन्हें भी दुलार देने, खेल खिलाने, समस्याओं को निपटाने तथा सुसंस्कारी बनाने में अपना समय नियमित रूप से लगाना चाहिए। भले ही वह आर्थिक अथवा किसी और दृष्टि से कितना ही मूल्यवान क्यों न हो। अभी कुछ ही महीनों पूर्व स्वीडन सरकार तथा समाज ने यह निर्धारण किया है कि जिस प्रकार महिलाओं को प्रसूति के अवसर पर नौकरियों से छुट्टी लेनी पड़ती है, उसी प्रकार पुरुष भी बच्चों के पालन पोषण में अपनी सहभागी स्तर की ज़िम्मेदारी उठाएँ और छुट्टी लेकर बच्चों के साथ रहें। पुरुषों द्वारा इस पर आपत्ति की गई कि इससे उनके अनुभव में कमी पड़ने से पदोन्नति रुकेगी तथा प्रतिस्पर्धाओं में बैठकर ऊँचा पद पाने में असमर्थ रहेंगे। यह ऐतराज इस आधार पर रद्द कर दिया गया कि यही तर्क महिलाएँ भी तो दे सकती हैं, उन्हें भी तो घाटा उठाना और कष्ट सहना पड़ता है। संतान उत्पादन में पुरुष भी उतना ही उत्साह दिखाता है, तो फिर इस कृत्य के फलितार्थों से निपटने में क्यों अपनी ज़िम्मेदारी से पल्ला छुड़ाकर भागने का प्रयत्न करना चाहिए? कानून पास हो जाने से अब उसका दबाव पुरुषों पर भी पड़ेगा। अब तक दंड भुगतने के लिए अकेले नारी को ही बाध्य किया जाता रहा है। अब पुरुषों को भी नफे में ही नहीं, नुकसान में भी सहभागी रहने के लिए बाध्य होना पड़ेगा। आरंभ भले ही स्वीडन से हुआ हो, पर उसका विस्तार सभी जगह होगा। सूरज भले पर्वत शिखर पर से उगता दिखाई पड़े, पर उसका प्रकाश क्रमशः समस्त संसार पर हो जाएगा। जापान में राजनीतिक क्षेत्र में महिलाओं के उत्साहपूर्वक बाजी मारने का प्रभाव भारत पर पड़ा है और उन्हें 30 प्रतिशत स्थान सुरक्षित करा लेने का अवसर मिला है। अब यह प्रचलन आगे बढ़ेगा और महिलाओं को हे मानने, त्रास देने व असमानता के भेदभाव बरतने का प्रचलन क्रमशः संसार के सभी भागों से हटता चला जाएगा। भले ही इससे इच्छित लाभ उठाने के लिए कई तर्क प्रस्तुत करते रहने वालों को कुड़कुड़ाते ही क्यों न रहना पड़े, उनका विरोध नियति के अभिनव निर्माण के सामने टिक न सकेगा।
जो होकर ही रहना है, उसके साथ टकराने की अपेक्षा लाभ इसी में है कि समय से पूर्व समझौता करके अपनी सदायस्तक की कुछ पहचान तो छोड़ ही दी जाए। अंग्रेज़, अंग्रेज़ों ने बदलते समय को भांप लिया था, इसीलिए उल्टी लातें खाकर खदेड़ जाने का कटु प्रसंग उपस्थित नहीं होने दिया और समझौते की नीति अपनाकर विदाई के दिनों कटुता के स्थान पर सद्भावना सहित वापस गए। अस्तु, भारत अभी तक स्वेच्छापूर्वक राष्ट्रमंडल का सदस्य बना हुआ है। हरिजनों, आदिवासियों को आरक्षण एवं विशेष सुविधाएँ देकर समय रहते समानता का अधिकार स्वीकार कर लिया गया है। गलतियों का प्रायश्चित हो रहा है। यदि इस सद्भावना का परिचय ना दिया गया होता तो निश्चय ही संसार में बह रही विकास की हवा उन्हें उत्तेजित किए बिना नहीं रहती। जो परिवर्तन इन दिनों अच्छे वातावरण में हो रहा है, उसी के लिए दुराग्रह पर अड़े रहने से अपेक्षाकृत कहीं अधिक घाटे का सामना करना पड़ता। महिलाओं के प्रति भी पुरुष वर्ग द्वारा समय रहते न्यायोचित अधिकारों की मांग को मान्यता दे दी जाती है तो इसमें दोनों ही पक्ष नफे में रहेंगे। अन्यथा विग्रह की टकराव भरी स्थिति आने तक बात बढ़ जाए तो फिर भूल सुधारने में देर लग जाएगी। संसार में ऐसे भी बहुत क्षेत्र हैं जहाँ नारी प्रधान समाज व्यवस्था चल रही है। वहाँ समूचे अधिकार महिलाओं के हाथ में ही रहते हैं। नर को तो अपनी व्यवस्था के कारण उनका आज्ञाकारी अनुवर्ती मात्र बनकर रहना पड़ता है। अच्छा हो ऐसा आमूल चूल परिवर्तन का सामना अपने समाज को ना करना पड़े। पिछली शताब्दी में अगणित राजनीतिक, सामाजिक एवं बौद्धिक क्रांतियाँ हुई हैं। उनमें जीती तो यथार्थता और न्याय निष्ठा ही है, पर वह उथल पुथल ऐसे घटनाक्रमों का इतिहास अपने पीछे छोड़ गई है, जिनको स्मरण करके रोमांच हो आता है। घृणा द्वेष के भाव अभी तक भी विचारवानों के कान में यथावत बने हुए हैं और पराजितों के प्रति सहानुभूति होने की अपेक्षा तिरस्कार भरी प्रतिक्रिया ही व्यक्त की जाती रहती। वैसे दुर्दिन हम सबको न देखने पड़े, इसी में समझदारी है। समता और एकता का अटल परिवर्तन किसी के रोक, रुकने वाला तो है नहीं। अधिक से अधिक इतना हो सकता है कि भवितव्यता को चरितार्थ होने में समय लगे। नारी समस्या के पीछे अनीति मूलक दुर्भावनाओं का अहंकारी मानस ही प्रमुख बाधा बना हुआ है। यदि औचित्य को अपना लिया जाए और लाभ हानि का सही आकलन कर लिया जाए तो प्रतीत होगा कि संघर्ष में उलझने की अपेक्षा सहयोग की नीति अपनाना अधिक श्रेयस्कर है। उठने में सहायता देकर एहसान जताने और कृतज्ञता भरी सद्भावना उपलब्ध करने में लाभ ही लाभ है।
इस लाभ को इन दिनों के सुअवसर पर उठाया ना जा सका तो समय निकल जाने पर अपेक्षाकृत कहीं अधिक घाटा सहन करना पड़ेगा। समता और एकता के सिद्धांत संसार भर के दुखी समाज को अपना लिए जाने के लिए बाध्य कर रहे हैं। यह हो ही नहीं सकता कि आधी जनसंख्या नारी को उस महान परिवर्तन से विलग रखने के रखने के कोई प्रयत्न देर तक सफल होते रहें। सामंतवाद चला गया। अब सामाजिक सामंतवाद की विदाई की वेला भी आ ही पहुँची है। उसे वापस नहीं लौटाया जा सकता। उपयुक्त यही होगा कि भारत के जिस अहिंसक सत्याग्रह का समर्थन देश की पूरी जनता ने किया और असंभव दिखने वाले नागपास से छुटने में सफलता प्राप्त कर ली, अब उसी का उत्तरार्ध सामाजिक क्रांति के रूप में उभरना चाहिए। न्याय को मान्यता दिलाने में भी उसी रीति नीति को अपनाया जाए जो सत्याग्रह के दिनों समूचे देश में ही नहीं, संसार भर में उभर आई थी। नारी मुक्ति आंदोलन पाश्चात्य देशों में कटुता भरे वातावरण में संघर्ष और प्रतिशोध के रूप में उभर रहा है। अच्छा हो कि वे टकराव से बचें और समझौतावादी उदारता अपनाने भर से कठिन दिखने वाला मोर्चा सुलह सफ़ाई के वातावरण में ही निपट जाए। इसके लिए मात्र भ्रांतियों का निराकरण ही वह कार्य है जिससे कायाकल्प जैसा सुखद सुयोग सहज ही हस्तगत हो सकता है। यह स्वीकार कर ही लिया जाना चाहिए कि नर और नारी दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। एकता और सद्भावना के वातावरण में ही उनके बीच सहकारिता विकसित हो सकती है और अक्षुण्ण बनी रह सकती है। लड़के लड़की के बीच, कन्या और वधू के बीच बरता जाने वाला पक्षतापूर्ण भेदभाव अब पूरी तरह समाप्त होना ही चाहिए। दोनों को दो हाथ, दो पैर, दो आँख और दो कान की तरह परस्पर सहयोगी और समान महत्व पाने के अधिकारी मानकर चलने में ही समझदारी है। एकता और समता का सुयोग बने। पति और पत्नी में से कोई किसी का दास और स्वामी नहीं। दोनों की स्थिति भाई भाई के बीच अथवा बहन बहन के बीच चलने वाली सद्भावना और सहकारिता की रहनी चाहिए। मैत्री इसी आधार पर स्थिर रहती और फलती फूलती है कि अब अपने लाभ का ध्यान कम और साथी के हित सधने का ध्यान ज़्यादा रखा जाए। इतना भर परिवर्तन कर लेने से हमारी पारिवारिक और सामाजिक स्थिति में इतना बड़ा परिवर्तन उभर आएगा, जिसकी सराहना करते करते सौभाग्य का अनायास अवतरण होने जैसा उल्लास अनुभव किया जा सके। अमृत के बीच विष घोलने वाली कामुकता की कुदृष्टि को हटाया, मिटाया जा सके तो हमारे शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और नैतिक स्वास्थ्य में इतना बड़ा अंतर हो सकता है जिसे नवजीवन के पुनरुत्थान की संज्ञा दी जा सके। इन दिनों संध्या काल है। इस पुण्य वेला में यौनाचार जैसे हेय कार्य निषिद्ध हैं।
सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण की घड़ियों में सभी विवेकशील संयम बरतते और उन घड़ियों को श्रेष्ठ पुण्य कृत्य के लिए सुरक्षित रखते हैं। युग संधि का यह समय भी ऐसा ही है, जिसमें प्रजनन कृत्य को तो विराम मिलना ही चाहिए। कुसमय के गर्भधारण जब फलित होकर धरती पर आते हैं तो उनमें अनेक विकृतियाँ पाई जाती। युग संध्या की वेला नारी के पुनरुत्थान के लिए भाव भरे व्रत करने के लिए है। इसी समय में प्रजनन का उत्साह ठंडा ना होने दिया गया तो उसके अनावश्यक तामझाम में बहुत कुछ जले, बहुत कुछ जलेगा, सुलगेगा, जबकि इन दिनों संसार का प्रमुख संकट बहुप्रजनन ही बना हुआ है। यदि इन दिनों उसे रोक दिया जाए तो वह स्थिति फिर वापस आ सकती है जिसमें सतयुग में समस्त धरती पर मात्र कुछ करोड़ मनुष्य रहते और दैवी जीवन जीते थे। नर और नारी जितना भारी दायित्व यौनाचार में निरत होकर वहन करते हैं, वह सामान्य नहीं, असामान्य है। नारी अपना स्वास्थ्य और अवकाश पूरी तरह गंवा बैठती। नर को इस दुष्प्रवृत्ति के लिए प्रायः बीस वर्ष की सजा झेलनी पड़ती। इतने दिनों उसे मात्र बढ़े हुए परिवार की अनेकानेक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए अपना समस्त कौशल विसर्जित करना पड़ता है। इसी तथ्य को ध्यान में रखते हुए, इसी तथ्य को ध्यान में रखते हुए जिन्हें जीवन में कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने हैं, वे नए उत्पादन से बचते हैं और विश्व परिवार के वर्तमान सदस्यों को ही अपना समझकर उनके अभ्युदय हेतु ठीक वैसे ही प्रयत्न निष्ठापूर्वक करते रहते हैं, जैसे कि विरासत छोड़कर अपने प्रजनन की ज़िम्मेदारी निभाने में खर्चना पड़ता है। प्रजनन पर तो रोक लगे ही। इन दिनों यह आवश्यकता कई कारणों से कई गुनी बढ़ गई। एक तो इसीलिए कि 20वीं सदी के अंतकाल में सूक्ष्म जगत सृजन और समापन के संदर्भ में अत्यंत उलझा रहेगा। उसके दुष्प्रभाव इन दिनों की उत्पत्ति पर पड़े बिना नहीं रह सकते। उसके कारण अनेक त्रास सहने की अपेक्षा यह कहीं अच्छा है कि 21वीं सदी के अंत तक प्रजनन रोका जाए और 21वीं सदी में अवतरित होने वाली दिव्य आत्माओं से अपनी वंश परंपरा को धन्य होने का लाभ उसी प्रकार प्राप्त किया जाए, जिस प्रकार की तपस्वी अपनी संयम साधना का प्रतिफल सिद्धियों और विभूतियों के रूप में प्राप्त करते रहें। दूसरा कारण यह है कि इन दिनों हर नर नारी के लिए महाकाल का आमंत्रण और युग धर्म का निमंत्रण यह है कि नारी पुनरुत्थान के लिए सर्वोत्तम भावेन समर्पित हों और पीढ़ियों से चलते आ रहे अनाचार का प्रायश्चित करते हुए पूर्वजों की भूलों का परिमार्जन करें। देश, समाज को ऊँचा उठाने के लिए कोई समय ऐसा भी आता है जिसकी कीमत सामान्य दिनों की तुलना में अनेक गुनी अधिक होती है। युद्ध काल में कई बार देश के हर समर्थ को सेना में अनिवार्यतः भर्ती किया जाता है।
समझा जाना समझा जाना चाहिए कि ईश्वर के तत्वाधान में हर समर्थ के लिए आधी जनसंख्या को त्राण दिए जाने, उसको प्राचीन परंपरा में पुनः सुसज्जित करने की ठीक वेला यही है। उसमें लोभ मोह की, विशेषतः काम कौतुक की उपेक्षा की जा सके तो हर किसी को अपने अपने ढंग से थोड़ा बहुत अच्छा करने का ऐसा आधार बन सकता है, जिसकी भूरी भूरी प्रशंसा की जा सके और अपना समाज फिर विश्व का सर्वोत्मुखी नेतृत्व कर सके। यह बुद्ध काल में उभरे परिवारजिकाओं के निकल पड़ने जैसा समय है। इसी आधार पर आधी दुनिया के कल्याण श्रेय साधना बन पड़ सकती है। तीसरी बात यह है कि संसार भर में अणुयुद्ध, प्रदूषण व स्वार्थ संघर्ष की ही तरह जनसंख्या वृद्धि की विभीषिका भी सर्वनाशी घटनाओं की तरह छाई हुई है। यह संकट ना टला तो समझना चाहिए कि विभिन्न क्षेत्रों में चल रहे प्रगति के उपायों में से एक भी सफल ना हो सकेगा और विनाशकारी संभावनाओं का दौर दिन प्रतिदिन अधिक भयावह होता चला जाएगा। कम से कम युग संधि के इन दिनों में तो इस संदर्भ में विराम लग सके तो संसार भर की संस्कृति को सांस लेने का अवसर मिल सकता है। उपर्युक्त तथ्यों के अतिरिक्त एक और भी चौथी बड़ी बात है कि इन दिनों नारी कल्याण, जिसे दूसरे शब्द में विश्व कल्याण कहा जा सकता है, उसके लिए अभिष्ट अवकाश मिल सकता है। यदि उठती आयु का उल्लास देश रक्षा की सैन्य सेवा में लगाने की तरह नियोजित किया जा सके तो समझना चाहिए कि नवसृजन की बहुमुखी संभावनाओं का द्वार खुल ही गया है। हिमालय से भारत की प्रमुख नदियाँ निकलती और देश भर की जल की आवश्यकता की अधिकांश पूर्ति करती। समझना चाहिए कि चेतना क्षेत्र का हिमालय इन दिनों शांति कुंज से सारे विश्व में अपने ढंग की बहुमुखी प्रक्रियाओं का सूत्र संचालन कर रहा है। उन्हीं में से एक महान प्रयोजन है नारी जागरण। इसके लिए प्रचार प्रसार की महान परिवर्तन प्रस्तुत करने वाली प्रक्रिया तो चल ही रही है। व्यवहारिक मार्गदर्शन के लिए एक एक महीने के नौ नौ दिन के प्रशिक्षण सत्र भी चलते हैं। इनमें प्रवेश पाने वाले नए स्तर पर चेतना प्रेरणा शक्ति लेकर लौटते हैं। साथ ही वह मार्गदर्शन भी प्राप्त करते रहते हैं, जिसके अनुसार अपनी स्थिति से तालमेल बैठाते हुए वह परामर्श पथ अपनाया जा सके, जो स्वार्थ दृष्टि से भी उतना ही आवश्यक और महत्वपूर्ण है। जिसके अंतरतम में इन दिनों नारी उत्थान की सेवा साधना और तपश्चर्या करने का मन हो, वे उपयुक्त दिशा पाने के लिए शांतिकुंज हरिद्वार से संपर्क कर सकते हैं और निरंतर चलने वाले सत्रों में से किसी में प्रवेश पाने के लिए आवेदन कर सकते हैं।
जिन्हें इसी युगसंधि अवधि में विवाह बंधन में बंधना आवश्यक हो गया हो, वे कम से कम इतना तो करें कि दहेज, जेवर और धूमधाम से सर्वथा रहित संबंध करें। ऐसा सुयोग अपने यहाँ ना बन ना बन पा रहा हो तो उसके लिए वे शांतिकुंज आकर विवाह कर लें। बिना किसी प्रकार का खर्च किए विवाह संपन्न करा लें। जिनके बच्चे हैं, उनसे यह प्रतिज्ञाएँ कराई जाएँ कि वे कम से कम अपने लड़कों की तो खर्चीली शादियाँ करेंगी ही नहीं। नारी उत्कर्ष के लिए यह आंदोलन भी अनिवार्य रूप से आवश्यक है। युग की आवश्यकता और कार्य की महत्ता समझते हुए हर भावनाशील प्रतिभावान को नारी जागरण की दिशा में कुछ न कुछ ठोस प्रयास करने ही चाहिए। धन्यवाद।